ताला बंद करो अब पाठशाला में, ताला बंद करो अब ड्यूटी लगा मधुशाला में, ताला बंद करो। Social Media पर यह गाना अगर अपने भाषा में हम कहें तो गर्दा उड़ा रहा है। मतलब कि विपक्ष के बड़े बड़े नेताओं से लेकर विपक्ष के Twitter हैंडल तक पर यह गाना आसानी से देखा जा सकता है। Social Media पर कई पेज पर यह गाना अपलोड किया गया है और हमने कई जगहों पर देखा है कि मिलियन व्यूज मिल चुका है और Facebook, Twitter से लेकर लोग अपने व्हाट्सएप स्टेटस तक पर इसे शेयर कर रहे हैं। गाना किस तरफ इशारा करता है तो इसे समझने के लिए आपको आज से कुछ दिन पहले बिहार सरकार की तरफ से बिहार के शिक्षकों के लिए दिया गया नया फरमान जानना पड़ेगा। बिहार सरकार की तरफ से कहा गया था कि अब बिहार के सरकारी विद्यालयों में पढ़ाने वाले शिक्षक सिर्फ पढ़ाएंगे ही नहीं बल्कि शराब भी पकड़ेंगे। इसके बाद Social Media पर मुख्यमंत्री Nitish Kumar को लेकर खूब मजाक बनाया गया और बिहार सरकार के इस फैसले की हर तरफ से हंसी उड़ाई गई। तथा इसके बाद Social Media पर यह गाना वायरल हुआ जिसमें बिहार के शिक्षकों से अपील की जाती है कि अब पाठशाला में ताला लगा दीजिए क्योंकि आपकी ड्यूटी पाठशाला की जगह मधुशाला में लगा दिया गया है। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं Janta Junction.
घुटना, कमर दर्द, लकवा आदि जैसे बीमारियों से परेशान हैं, जल्दी संपर्क करें आरोग्य हेल्थ और वेलनेस सेंटर पर। यहाँ फिजियोथेरेपी और अन्य विधियों द्वारा चिकित्सा की जाती है। संपर्क करें सात चार आठ आठ एक आठ पाँच चार नौ नौ पर।
पाठशाला और मधुशाला वाला यह गाना जो Social Media पर गर्दा उड़ा रहा है वह एमवीएस फिल्म भोजपुरिया जवान Facebook पेज पर अपलोड किया गया था। हालांकि अब आप इस गाने को बिहार के कई बड़े Facebook पेज पर देख सकते हैं क्योंकि वायरल होने के बाद इस गाने को कई जगहों पर अपलोड किया जा चुका है। वायरल भी इस कदर हुआ कि विपक्ष के बड़े-बड़े नेताओं के प्रोफाइल पर शेयर किया जाने लगा, बिहार के मुख्य विपक्षी दल के Twitter हैंडल पर दिखने लगा और जब Social Media पर हर तरफ यह गाना सुनाई देने लगा तो हमने सोचा कि आपको इसके बारे में बताया जाए, इसके बारे में चर्चा की जाए। सबसे पहले गाने में कहा जाता है कि ताला बंद करो पाठशाला में, अब ड्यूटी लगा मधुशाला में। इसके माध्यम से मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर कटाक्ष किया जाता है और उनके उस फैसले का मजाक उड़ाया जाता है जिसमें बिहार सरकार की तरफ से कहा गया होता है कि अब बिहार के शिक्षक शराबियों को भी पकड़ेंगे। मास्टर साहब लोग सुना, आया नया कानून, पीके हुआ जो टून उसको पकड़ो चून चून, करके शिक्षा का खून गावो नीतीश का गुण, ताला बंद करो, ताला बंद करो अब पाठशाला में, ड्यूटी लगा है अब मधुशाला में। गाने में ही बता दिया गया है कि मास्टर साहब लोगों के लिए अब नया कानून आ गया है और अब अगर कोई शराब पिएगा तो उसे पकड़ने का काम मास्टर साहब करेंगे। तथा एक और बात कही गई है कि शिक्षा का खून करके Nitish Kumar का गुण गाना है और अब पाठशाला में ताला लगाकर मधुशाला में ड्यूटी करनी है।
गाना गाने वाले जिन तीन लड़कों को अभी आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, उन्हें आपने पहले भी बेरोजगारी से लेकर कई सारे मुद्दों पर गाते हुए सुना होगा। इसके पहले भी बेरोजगारी पर गाया हुआ इनका गाना बहुत ही ज्यादा वायरल हुआ था और उसके बाद से तो भोजपुरी में उसके आधार पर कई सारे बड़े सिंगरों ने भी गाना बनाया। फिलहाल मौजूदा समय में सरकार की तरफ से जब शराबियों को पकड़ने का हुक्म दिया गया, तब मधुशाला में ड्यूटी लगाने वाला गाना वायरल हुआ और गाना इतने जबरदस्त तरीके से वायरल हुआ है कि कई सारे बड़े Facebook पेज पर यह दोबारा से भी अपलोड किया गया है। गाने के बीच में सरकार के फैसले का मजाक बनाते हुए यह तीनों लड़के आपस में बातचीत करते हुए कहते हैं कि नीतीश चाचा का कोई नया फरमान आया है क्या। इसके बाद मुख्यमंत्री Nitish Kumar के फैसले का मजाक उड़ाते हुए कहा जाता है कि हम मास्टर को मास्टर नहीं समझते हैं, कभी ऑर्डर देते हैं कि आदमी गिनो, कभी ऑर्डर देते हैं कि रात में टॉर्च जलाकर कौन शौचालय कर रहा है इसकी निगरानी करो, कभी कहते हैं कि राज्य में कितनी भेड़ बकरियां है यह गिनो, और अब तो कह रहे हैं कि राज्य में कौन शराब पी रहा है उसको पकड़ो। गाने में मजाक बनाते हुए यह भी कहा जाता है कि Nitish Kumar मास्टर साहब को जर्सी गाय समझ लिए हैं, मतलब कि जब मन करे तब उसका दूध निकालने का ऑर्डर दे देते हैं। इसके बाद आगे मुख्यमंत्री Nitish Kumar से कहा जाता है कि आप मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठे हैं और अगर कुछ काम नहीं हो रहा है तो मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठे हैं, कोई फेविकोल का डिब्बा तो है नहीं, फेविकोल का डिब्बा थोड़े है, उस पर से आप उतर जाइए। अब यह गाना Social Media पर लोगों को इतना पसंद आया कि लोगों ने जमकर शेयर किया और खासकर विपक्षी दलों के नेताओं को इतना अच्छा लगा कि उन्होंने तो इसे कई कई बार अपलोड किया। बाकी जब फैसले का मजाक बना तब बिहार सरकार के शिक्षा मंत्री ने सफाई दी कि बिहार के सरकारी शिक्षकों को कोई टारगेट नहीं दिया गया है, बल्कि उनसे सिर्फ अपील की गई है। लेकिन यह बात भी सच है कि बिहार सरकार की तरफ से एक सूचना जारी कर दी गई थी और अगर वह केवल अपील रहती तो अपील पहले से ही की जा चुकी थी, तो फिर कोई सूचना अलग से जारी करने की जरूरत ही नहीं थी। बाकी पाठशाला और मधुशाला पर गाया हुआ यह गाना Social Media पर गर्दा उड़ा रहा है। मौजूदा समय में Social Media पर हर तरफ इसे देखा जा सकता है। बाकी एमवीएस फिल्म्स, भोजपुरिया जवान के कई अन्य गाने भी Social Media पर पूर्व में वायरल हो चुके हैं और बेरोजगारी जैसा गाना तो इतना वायरल हुआ कि उस पर भोजपुरी में कई गाने भी बनाए गए। बाकी आप वीडियो को शेयर कीजिए और वीडियो कैसा लगा उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए तथा अगर Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हूं प्रकाश और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।